सर्व विदित है कोविड ने आज के संपूर्ण विश्व को हिला कर रख दिया था, लेकिन देश ने सभी वाधाओं को दरकिनार किया। आज हम फिर अपने लक्ष्य प्राप्ति की दिशा में आगे बढ़ चुके हैं। कोरोना काल ने शायद हमें पर्यावरण को साफ सुथरा रखने के साथ विकास के नाम विध्वंस न करने का आखिरी संदेश भी दिया। दो वरदान भी दिए। पहला वरदान है आन लाईन शिक्षा, दूसरा आयुर्वेद को नया नजरिया देना। इस अंक में हम आयुर्वेद पर बात करेंगे। कम्पिल आयुर्वेद की जननी है। इसकी रूपरेखा कम्पिल में ही तैयार हुई थी। आश्चर्य हुआ इस महत्वपूर्ण क्षेत्र की अवहेलना की गई। भारतीय आयुर्वेद विज्ञान की चरक संहिता सर्वप्रथम उपलब्ध ग्रंथ है। पांचाल मंडल की राजधानी कम्पिल में गंगा नदी तट के निकट भ्रमण करते हुए भगवान पुनर्वसु आत्रेय ने अपने शिष्य अग्निवेश आदि को उपदेश दिया तथा आयुर्वेद के अध्ययन, अध्यापन, अन्वेषण आदि का कार्य यहीं से प्रारंभ हुआ। यहाँ की प्रयोगशाला में औषधि परिज्ञान के साथ औषधि के गुण, दोष, रस, वीर्य, विपाक आदि पर विस्तृत रूप में खोज की जाती थी। इसके लिखे जाने का समय डब्ल्यू एस तीन बी सी से डब्ल्यू एस दो बी सी के मध्य है। सभी मतांतरों के पश्चात यह निश्चित है कि चिकित्सा शास्त्र का प्रारंभ आज के पंचाल प्रदेश के farrukhabad जनपद में ही हुआ था। हिमालय पर लगभग सौ ऋषियों की एक सभा की गई, जिसमें कन्नौज, कम्पिल, पांचाल के प्रतिनिधि के रूप धौम्य के भ्राता देवल विश्वामित्र, धौम्य और च्यवन ऋषि उपस्थित हुए थे। कुछ विद्वानों तथा जनश्रुति के अनुसार इस सौऋषि संगम को ही सौरिंक कहा गया। चौदहवीं शताब्दी में एक पुस्तक कल्पतीर्थ के एक लेख के अनुसार farrukhabad का यह क्षेत्र वन औषधि का महान केंद्र था। यहाँ की मिट्टी और जल का जो वर्णन मिलता है, उससे हम निश्चय ही कम्पिल को उस युग का प्रदूषण मुक्त और स्वस्थ नगर मान सकते हैं। चंद्र किरणों की भांति इसका निर्मल जल, जिसके स्नान से और यहाँ की पीली मिट्टी का लेप करने से रोग ठीक हो जाते थे तथा विवाह आदि के पहले सुंदरता बढ़ाने हेतु मिट्टी का लेप लगा स्नान करने की प्रथा थी। मिट्टी से सोना बनाने की विधि का वर्णन पटियाली में जन्मे और कम्पिल विश्वविद्यालय में पढ़े अमीर खुसरो ने किया था। यहाँ के ब्रह्मकुंड के तट पर उगी मंडूक ब्राह्मी के पत्रे को चूर्ण के साथ पीने से निरोग मीठा स्वर उत्पन्न होता है। यहाँ के उपवनों में औषधियां उत्पन्न होती हैं। इसीलिए विश्व के महान वैद्यरत्न महर्षिचरख ने इस सेमिनार के लिए कम्पिल को चुना था। आचार्य चरक का काल लगभग दो हज़ार वर्ष पूर्व माना जाता है।
भारत में नानी के नुस्खे सदियों से प्रसिद्ध रहे हैं। ग्रामीण क्षेत्र में सर्दी, बुखार व जुकाम का इलाज आज भी सफलता के साथ किया जा रहा है। आंवला व त्रिफला चूर्ण घर घर में होना लाजिमी है। हाथ पैरों या जोड़ों के दर्द के अनेकों आयुर्वेदिक उपाय घर घर में मौजूद है। कोरोना काल के बाद आयुर्वेद को महत्ता दी गई है। फेसबुक पर आजकल जोड़ों के दर्द, गठिया व बिना सर्जरी के आंखों के इलाज की दवा का प्रचार किया जा रहा है। मैंने दोनों का प्रयोग सफलतापूर्वक किया। मैं कह सकता हूँ, अगर ऐसे ही आयुर्वेद में रिसर्च को आगे बढ़ाया जाए तो निश्चय ही अगली सदी आयुर्वेद की होगी। साधगुरु का एक लेख पढ़ा था जिसमें बताया गया कि बाजारवाद ने आयुर्वेद के क्लासिक फॉर्मूलों की जानबूझकर अनदेखी की। वहीं जब ये फॉर्मूले बाजार में लाए गए तो लोगों के बीच अपनी धाक व विश्वास जमा रहे हैं। सरकारों ने आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज खोलने का लाइसेंस तो दिए हैं, लेकिन इन कॉलेजों का उपयोग मात्र धन उगाही के लिए किया जा रहा है। आयुर्वेद भारत को विश्वगुरु बनाने अग्रणी रह सकता है। कम्पिल में एक उच्च श्रेणी के आयुर्वेद संस्थान की आवश्यकता है। देखना है कम्पिल महोत्सव के उपलक्ष्य में ऐसी कोई घोषणा होती है या नहीं।